हाय, कुछ डेली यूजेस सेंटेंस है जो हम नॉर्मली घर में यूज़ करते हैं। ओपन द अलमीरा, इसका मतलब होता है अलमीरा खोलो, लाइक सारे ये गेट खुल चुके हैं, मतलब अलमीरा खोलो, ठीक है। Keep the almirah half open, keep the almirah half open, अलमीरा को आधा खुला रखो, अलमीरा को आधा खुला रखो। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का आता है अलमीरा को पूरा खोल रखो, अलमीरा को पूरा खुला रखो, ठीक है। कीप यानी होता रखना, अलमीरा फुली यानी फुल, ओपन यानी खुला, ठीक है। तो अलमीरा को पूरा खुला रखो, कीप द अलमीरा फुली ओपन, ठीक है। नेक्स्ट जो हम लोगों का आता है अलमीरा को थोड़ा खुला रखो। देखो तो जो थोड़ा सा होता ना, थोड़ा खुला रखो, या तो उसको हम स्लाइटली बोलते हैं या फिर पार्सली बोलते हैं। जो थोड़ा होता है ना इसको क्या बोलते हैं, स्लाइटली बोलते हैं या पार्सली बोलते हैं। तो देखो अलमीरा है को थोड़ा खुला रखो, रखना का क्या होता है, कीप। कीप के बाद स्टार्टिंग में आते हैं अलमीरा, तो कीप द अलमीरा, थोड़ा जो थोड़ा होता है ना, थोड़ा सा खुला, थोड़ा तो स्लाइटली ओपन, ठीक है, लाइक हाफ ना वो बंद है ना ही पूरा खुला हुआ, तो थोड़ा सा खुला रखो। या फिर एक और जो इसका सेंटेंस बन सकता है, keep the almirah partially open, keep the almirah partially open, ठीक है। आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है दरवा-, दरवाजा बंद करो को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, दरवाजा बंद करो को इंग्लिश में क्या बोलते हैं।